स्टेलिया जी आज हमारे साथ एक स्टूडेंट जुड रहे हैं जिनका नाम है साकीत और साकीत का हाल ही में उस्टेलिया वीजर लगए और वो उस्टेलिया गए है तो आज हम साकीत से जाने की कि इंडिया से उस्टेलिया पहुंचने तक का इनका सफर कैसे रहा और साकीत को क प्रॉब्लम्स आई कैसे इनकी है और आप असेलिय जाके इनको कैसा लग रहा है तो साकेट कॉंग्रेटुलेशन आप असेलिया पहुंच गें तो क्या फीलिंग है अब यहां पी खतम हो जाती है यहां टेंशन बहुत जादा आ जाती है लेकिन यह है कि मतलब एक स्टेज होत क्या है अगे बढ़ते जाएंगे बिल्कुल साकेट एक पहला स्टेंप चीब करना बहुत ज़रूरी होता है मैं सबसे पहते साकेट कि आप यह बताईए कि आप इंडिया में कहां से हैं और आपका वीजा का सफर कैसे रहा मैं सर बेसिकली सोनिपत से बिलोंग करता हूं और मैंने वेस्टनों से जोइन किया और वहां मतलब फ्रेंडली स्टाफ था बहुत हैल्पूई मेरी लाइट की आप वन मंथ में मैंने एपी टी क्लियर कर ली थी और उसके बाद तो फिर यूनो करोन आ गया और उसमें तो वीजा आतो गया मेरा फ्लाइट की वेट कर रहे थे है फिर तो कब खुलेंगी कब खुलेंगी कब खुलेंगी और फिर फैनली वह भी खुल गी और हम यहां यहां तो साकेत आप फ्लिंडर्स उनिवर्स्टी में है और आपका प्रोग्राम कौन रहा है साकेत साकेत जब आपका वीजा आया फ्लाइट कुलने की अनॉसमेंट हुई तो जो उसके बीच का प्रोशीजर बताएगी कि आपका कैसे प्रोसेस रहा जब आपने त्यारी कर रहे है उसलिए जाने की टिकेट बुक कराई तो उसमें कोई दिक्कत आई हो या कुछ ऐसा चीज ज जैसे एक तारिक को फ्लाइट कुलने थी पहले एक दिसम्बर को फिर वो बुक करा लिए जैसे टिकेट मैंने फिर यह न्यूस आई कि फ्लाइट क्लोज होगी दुबारा फिर वो टिकेट मैंने पॉस्पॉन कराए मतलब तो उसमें कुछ एक्स्टा चार्ज दिलें और साक वो तो आई था पहले सिर्फ लाइक टेस्ट वाता सिर्फ लाइक ट्वर पहले का था बस रिपोर्ट हमारे पास वो नेगिटिव होने चीए थी जी और बाकि इमिग्रेशन वाले बहुत पॉलाइट थे ना कोई मुतलब वैसे ड्रा रखा था पहले तो कि जादा पुछते इमिग्रेशन वाले ये करते हैं वो करेंगे जादा पुछेंगे मतलब ऐसा कुछ नहीं था सर लाइक मेलबॉन मेरा वो था जी था था तो उदर भी मैं मतलब ये लगा लो बाहर गूम क्या था कोई इस्टिक्शन नहीं कुछ नहीं था मतलब उदर हाँ थोड़ा सा जब पर उतरा तो उन्होंने जो दर इमिग्रेशन थे ही मतलब उन्होंने थोड़ी सी अपना उतर पे एक तो जैसे कैस्ट होना था अगेन अपनी वो रिक्वार्मेंट पूरी की और फिर मतलब मेरे से पूछ के कहां जाओगे कहां क्या है फिर बस जहां में आप से जाना हो कहां से आए हो कहां जा रहे हो क्या सवाल थे बहां पे उती है लाइक सची बताओं तो जो अपना जैसे स्टार्टिंग में डैली में इमिग्रेशन वाले थे जी वो तो फ्रेंडली थे मतलब वो तो यह लगालो जंकार थे एक तरीके जंकार निकल गये थे तो उदर अब तुम आ चुके तो छले जाओ तो अब तो में में सर बस जिस्म्पल कोशिंट थे कौन सी इनिवस्टी है मतलब दो इक वर कितने देर कहां जाओगे आप मतलब यहां में में रुकोगे अडलेट तो मैंने कहा जा जाना भी बस तिर अडलेट में मतलब वो जैंट लाइ कि यह वो मांग रहे थे सर एक्जंशन मांग रहे थे तो मतलब कुछ एजैंट को यह मतलब इमिग्रेशन वालों को पता भी नहीं था कि अलाओ कर दिया है तो इतने भी मतलब ऐसे पांच से साथ स्टूडेंट से उनको मतलब अलग से उनका कोविड टेस्ट कराया पहले त प्रेंशन स्टूडेंट्स का बस फिर उनके अड्रेस वगरा लेके डीटेल्स लेके उनको जाने दिया ज्यादा कुछ नहीं था हूं चुछ है और साकेत अभी आपकी क्लासिस में शुरू होगी है नहीं अभी नहीं नहीं सर क्लासिस फैम में स्टार्ट होंगी टुंटी तो अभी और स्टीलिया में क्या महौल है क्या डर है कोविट को लेकि जो थर्ड वीव है या नॉर्मल चल रहा है सब कुछ ऐसे यहां पर नॉर्मल हो गया था सिखिंड वीव के बार सर यह बताओं सारी बलुफ है सरी है कि इतना डर है मुतलब हर दूसरे बंदेगा वैसे लेकिन अकोर्डिंग टुदा गवर्मेंट अनलो उनके इसारी हमने फोलो करना पड़ेगा बिलकुल बिलकुल साकेत बिलकुल सही बतार हुआ और क्या फीड़बैक देना चाहिए वेस्ट नोबसीज के लिए आपकी हेल्प के लिए या मतलब क्या रेक्मेंट करोगे वेस आगे भी करूँगा मतलब एक तो नेचर बहुत अच्छा है सब का इतने भी थे मतलब वहाँ पर जी सबने सपोर्ट किया मेरे को सब्सक्राइब करें जाता है तो यू कैन फील देट लेकिन फिर भी मैं यह कहना चाहूंगा कि जितने भी लोग विदेश में पढ़ने का सपना रखते हैं उन्हें साकेट से सीख लेनी चाहिए और उन्हें अप्रोच करना चाहिए वेस्ट नोबसीज को एट नाइबल वन सैवन शारें के साथि यूनिवर्सटी की एक लिक्लासिज का विदबध लें तब तक साकेट सुम्हैए फ्लेंडर उनिवर्स्टी का टारतुपा, तब तक साकेट की क्लास तक लेंगे तब तक साकीत आपका बहुत बहुत धन्यवाद और हम मिलेंगे अगले पार्ट में थांकि सोमाज साकीत